हे एवरीवन, आज मैं masala chiickenlegpiece और whitebiryani बनाने वाली हूँ। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले लेग पीस को अच्छे से वॉश कर कट करना है, इस तरह से कट करना है। इसमें हल्दी नमक लगाकर इसे 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने देना है। 20 मिनट हो गया, ऑयल गर्म हो गया। अब इसमें लेग पीस को फ्राई करना है। नीचे का साइड फ्राई हो गया, अब इसे पलट कर दूसरे साइड भी इसी तरह फ्राई करना है। अब ये दोनों तरफ से फ्राई हो गया, इसे एक प्लेट में निकालना है। इधर बिरयानी बनाने के लिए पतीली में घी गर्म हो गया है। अब इसमें खड़े मसाले रखकर वॉश किया हुआ चावल रखकर 2 मिनट तक इसी तरह भूनना है। चावल भुन गया, इसमें गर्म पानी रखकर नमक रखकर 10 से 12 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर पकने देना है। अब इधर ग्रेवी बनाने के लिए ऑयल गर्म हो गया है। इसमें जीरा और खड़े मसाले रखकर इसे पकाना है। ये पक गया, अब इसमें प्याज रखकर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट रखकर इसे भूनना है। ये थोड़ा भुन गया है, अब इसमें प्याज का पेस्ट रखकर इसे भी मिक्स करके भूनना है। अब इसमें टमाटर का पेस्ट रखकर इसे भी 2 मिनट तक चलाते हुए भूनना है। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर रखकर इसे भी अच्छे से मिक्स करना है। नमक आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट रख सकते हैं। मसाला थोड़ा भुन गया है। अब इसे अच्छे से मसाले को पकाने के लिए इसमें पानी रखकर 1 से 2 मिनट तक ढक के पकने देना मसाले को। इधर देखिए ये बिरयानी बन के रेडी है। अब इसे 2 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे दम पे रखना है। इधर मसाला भुन गया है, ये देखिए। अब इसमें काली मिर्च पाउडर और हरा धनिया कटा हुआ रखकर इसे मिक्स करना है। मसाला भुन गया है। अब इसमें पानी रखकर chickenlegpiece रखकर इसे 5 से 7 मिनट तक पकने देना है ढककर। ये देखिए chickenlegpiece बन गया। अब इसमें 2 हरी मिर्च और गरम मसाला रखकर इसे मिक्स करना है। ग्रेवी का पूरा पानी ड्राई होने देना है।
अब chickenlegpiece बन के रेडी है, इस पर हरा धनिया रखना है। अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। ये मैंने बिरयानी के ऊपर chickenlegpiece रखा है और अब इस पर फ्राइड ऑनियन रखकर सर्व की हूँ। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें।